ये आकाशवाणी है। परीक्षा आज प्रस्तुत है श्री T.N. Gopinathan Nair के मलयालम नाटक परीक्षा का हिंदी अनुवाद। तो सुनिए नाटक परीक्षा।
हाँ। भागीरथी, भागीरथी, अरे वहां क्यों खड़ी रह गई?
जी।
इधर आओ भाई।
सुना आपने, कत्थे के दाम भी चढ़ गए।
हाँ?
कल तक तो सुपारी ही पच्चीस पैसे की एक थी। लगता है पान खाना भी कम करना पड़ेगा।
हाँ। अब ये गंध किस चीज की आ रही है? बिना तेल के बत्ती जल रही है दिए में।
मैंने ही दिया बढ़ाया है, उसी की गंध होगी। तेल कम था ना इसलिए।
बिना तेल के जिस घर में बत्ती जलती है उस घर का कल्याण नहीं होता।
पूजा से उठी तो बत्ती बढ़ानी भूल गई थी।
ये यमुना तो अंदर नहीं है?
है, बिस्तर पर लेटी है।
तुमने तो कहा था उसका बुखार उतर गया।
हाँ, चिंता ना कीजिए, उसे उल्टी आ गई थी इसलिए।
अच्छा, बदहजमी हो गई होगी।
कौन जाने क्या हो गया है।
सवेरे तक ठीक नहीं हुई तो डॉक्टर बुला लाऊंगा। अरे गुमसुम सी क्यों खड़ी हो? एक पानी लगा लाओ।
कूट दूं?
हाँ? <laughs> किसको? किसे कूटोगी?
चालियों को बारीक कूट कर ले आओ।
<laughs> नहीं भाई, सरौते से काट दो वही ठीक है। <laughs>
तुमसे ये पान की लत नहीं छूटती। मैं कहती हूँ इसे छोड़ दो। क्यों जी, आज मैं पान में चूना ज्यादा लगा दूं, जबान जल जाएगी।
अच्छा,
और
अरे झूठ बोलूं या औधी सीधी जुबान चला के रोटी खाऊं तभी जुबान चलेगी।
देखती हूँ और भी किसी तरह तुम्हारी जबान बस।
<laughs> चालीस बरस से तुम्हारे हाथ के लगे पान खा रहा हूं, और सच तो यह है कि तुम ही ने ही लत डलवाई है।
रहने भी दो।
अरे तब टोकती तो शायद छूट जाती या कम हो जाती, तब तो तुमने कुछ कहा नहीं। और तुम्हारे हाथ के पानों से सच कभी जुबान जली भी नहीं। <laughs> आज तक तुम्हारे खिलाफ एक लफ्ज भी जिस ज़ुबान से नहीं निकला, उसी ज़ुबान से तुम्हें बैर हो गया।
भाई तुम्हारी जबान से मुझे बैर नहीं है, लेकिन क्या करूँ, इस बढ़ती हुई महँगाई में तुम्हारा पान पर पान खाना मुझे सुहाता नहीं। अच्छा बाबा लो, ये लो पान, लीजिए पान।
ज़ुबान तो नहीं जलेगी, चूना वूना।
ठीक है ठीक है, डरिए नहीं।
वाह वाह वाह, भगीरथी, तेरे हाथ के पान में कुछ मजा ही और है।
बनाने लगे।
नहीं नहीं भाई, सच कह रहा हूं, ये पान जब तक हलक के नीचे नहीं उतरता, दिमाग के नौकर अड़ के बैठ जाते, धरना देने लगते हैं।
हाँ।
और जब ये नौकर काम नहीं करते ना, तो होश और आवाज ठिकाने नहीं रहते। मैं बौखला के किसी न किसी बहाने से तुम्हें आवाज लगाने लगता हूँ, समझी?
जी। अरे ये पर्चे वर्चे अभी तक खत्म नहीं हुए क्या?
हाँ, बस सौ के करीब और रह गए।
हम्म, जल्दी खत्म भी कैसे हूँ, शुरू से आखिर तक तो चीर फाड़ करते हैं आप, कोई मात्रा वात्रा तक नहीं छोड़ते।
वाह भाई वाह, बिना जांचे ही नंबर दे दूँ।
अरे जांचने का अर्थ ये थोड़ा ही है कि एक एक शब्द देखो। अरे सरसरी निगाह डाली और नंबर दिए।
हम्म,
अगर कोई लड़का किस्मत से पास हो जाए तो आपकी निगाह में क्यों चुभे?
ये तुमने मार्के की बात बताई। मैं सिफारिश करूँगा कि अगली बार के इम्तिहान में तुम्हें परीक्षक बना दिया जाए।
अजी तो ये कोई हाथी बांधने जैसा मुश्किल थोड़ा ही है।
<laughs> अरे तुम तो एक ही बार में सबका बेड़ा पार लगा दोगी।
जी नहीं, कहिए बेड़ा डुबा दूँगी।
<laughs> तुम तो ऐसे करना, एक रस्सी बाँध लेना, एक सिरा इस तरफ़, दूसरा सिरा उस तरफ़, और पर्चों को उसके ऊपर की तरफ़ फेंक देना।
हाँ, हाँ।
<laughs> जो पर्चे इधर गिरे वो पास, और जो उधर गिरे वो फेल।
रहने भी दो, मेरा मजाक बना रहे हैं।
अरे पर्चे देखना भी मज़ाक नहीं है, ये कढ़ी या सब्ज़ी बनाने जैसा काम नहीं है, समझी?
हम्म, समझी, ये तो तिल पपड़ी बनाने का काम है।
<laughs> अच्छा अच्छा, इन बातों को छोड़ो। तुमने कहा था यमुना को उल्टी आ गई थी इसलिए वो बिस्तर पर।
हाँ।
बात यह है, इन पर्चों में जो नंबर मैंने दिए हैं उनकी दोबारा जाँच करनी है। कल परसों यमुना ही तो ये काम कर रही थी। मैं पूछना चाहता था कि टेम्परेरीली अगर तुम्हें यमुना की जगह ये पर्चे।
सो तो ठीक है जी, लेकिन रात के खाने के लिए कांजी, कटहल का भरता और चटनी भी तो तैयार करनी है।
ओ
रसोई में जाऊँ जब भी तो वक्त पर आपको खाना मिलेगा।
अच्छा अच्छा, जाइए, तशरीफ़ ले जाइए रसोई में, हमारा वक्त खराब ना कीजिए।
मैं तो जा ही रही हूँ, लेकिन ये ना सोचिए कि बला टल गई।
क्या मतलब?
बाहर आपसे कोई मिलने आया मालूम होता है,
कौन आया है शाम के वक्त?
बाहर जाकर देखिए ना।
नहीं नहीं, मैं नहीं जाऊँगा, उसे यहीं भेज दो।
लेकिन यहाँ ये इम्तिहान के पर्चे,
तो क्या हुआ?
ये तो छुपा कर रखने की चीज है ना।
हाँ? हाँ,
अगर वो अजनबी नंबर देख ले तो?
तो क्या होगा? देख ले, तुम उसे यहीं भेज दो।
अच्छा, भेजती हूँ। आप
जी नमस्ते।
नमस्ते।
जी मैं श्री जनार्दन पिल्लई से।
हाँ, आइए आइए, अंदर आ जाइए।
अच्छा
आइए इधर, इस तरह।
नमस्ते।
नमस्ते। आपकी तारीफ?
मैं मैं क्रिकाट से।
अच्छा, किरिकाट से। तो आप नीलकंठ पिल्लई हैं?
जी हाँ।
अरे, ये कैसी वेशभूषा? आप तो पहचाने नहीं जा रहे। आपकी ये दशा कैसे हुई?
क्या बताऊं मास्टर साहब, हमारा सब किया कराया मटियामेट हो गया।
मैं तो आपको देखकर पहचान ही नहीं पाया था। आ, हाँ हाँ, बैठो ना।
नहीं जी, मैं खड़ा ही रहूंगा मास्टर जी।
हाँ?
आपके बराबर बैठने की मेरी हैसियत कहाँ।
अरे मैंने कहा ना, बैठ जाओ नीलकंठ।
अच्छा मास्टर जी।
<laughs> कहता है आपके बराबर बैठने की मेरी हैसियत कहाँ है। अरे नीलकंठ, मुझ में भी अब क्या है, मैं तो अवकाश पा चुका हूं। अरे इस पत्ते के टोकरे में क्या लाए?
<laughs> वो अब घर से निकला ना मैं, तो माँ ने कहा बेटा आम के पेड़ से पांच सात पके आम तोड़ कर ले जा।
<laughs> बड़ी खुशी की बात है। माताजी कैसी है?
बस जी रही हैं, हड्डियों का पिंजर रह गया है मास्टर जी।
हाँ?
उनकी देह धागे की तरह पतली हो गई है, बड़ी मुश्किल से दिन काट रही हैं।
उनसे मिले बारह पंद्रह वर्ष हो गए। मुझे अच्छी तरह याद है, किरिकाड में मैं असिस्टेंट हेडमास्टर था, तब मैंने उनसे प्रेम पाया था। और वो प्यार से खिलाना पिलाना, यहां तक कि मुझे अपनी मां का दुलार याद आ जाता था। <laughs> माताजी जानती है ना कि मैं आम का रसिया हूं, <laughs> इसलिए ये आम भेजे। <laughs> वही खुशबू, वही। <laughs> भागीरथी, जानती हो ये कौन है?
जी। जी, पहचान गई। भांजे के पास ठहरे हैं ना आप?
जी ठहरूंगा वहीं, मैं अभी क्रिकेट से आया, सोचा पहले आप लोगों से मिल लूं, फिर वहां जाऊंगा।
विजय तो यहां बराबर आता जाता है, मगर भागीरथी तुमने इन्हें आते ही पहचान लिया था या?
हाँ, पहचान लिया था। वो फुर्तीला बदन, हंसमुख चेहरा तो अब नहीं, लेकिन फिर भी।
गया वक्त फिर हाथ नहीं आता।
सब बात पुरानी हो गई। बहन जी, आपकी छोटी लड़की का जन्म किरिकाट में ही हुआ था। उस वक्त दाई को यही नीलकंठ दौड़कर लाया था। आप कैसे मुझे भूल सकती हैं?
याद है, गाड़ीवान के न मिलने पर तुम दाई को गाड़ी में बिठाकर खुद हाँक लाए थे।
कोच व्हील की गाड़ी थी, बैल बेतहाशा भागते थे।
अरे तुम्हें तो सारी बातें सोलह आने याद है नीलकंठ।
हम्म। हमारा घर बड़ी मुश्किल से मिला होगा आपको।
वहां चौराहा है ना, एक दर्जी से पूछ लिया, उसने बता दिया। उसने ये भी कहा फाटक पर त्रिवेणी नाम लिखा हुआ बोर्ड भी दिखाई देगा। तो क्या यही इस घर का नाम है?
हाँ, इस घर का यही नाम है। त्रिवेणी यानी वो जगह जहां तीन नदियां मिलती हैं। <laughs> मेरी देवी जी भागीरथी, बड़ी लड़की सरस्वती और छोटी यमुना, तीनों को मिला के ये जगह त्रिवेणी बन गई। <laughs> क्यों, ठीक है ना?
<laughs> ठीक ही है मास्टर जी, बिल्कुल ठीक है।
अरे तुम वैसी की वैसी खड़ी हो, नीलकंठ के लिए गर्मा गर्म चाय तो लाओ।
जी।
और सुनो, ये आम अंदर ले जाओ, तराश के लाओ।
अच्छा।
हाँ जी, और क्या खबर है? कामकाज कैसा चल रहा है? तुम तो कोई व्यापार कर रहे थे ना?
जी, मगर वो कारोबार ठप हो गया।
अरे
उधर कुछ माल जायदाद मिलनी थी, उसके लिए अदालत में गए, हक की जायदाद भी ना मिली और पास में जो कुछ था वो भी लुट गया।
ओहो,
मास्टर साहब, अब तो हर तरफ बेईमानी, धोखाधड़ी और चोरी ही चल रही है। कहते हैं सांच को आंच नहीं, मगर अब आंच होने लगी है।
भाई मुझे तो इन बातों का पता ही नहीं चला। हाँ, विजय कभी किसी जायदाद के झगड़े का जिक्र तो कर रहा था।
जी, विजय मेरा भांजा है, उसे मुझसे इतना प्रेम है कि क्या बताऊं।
हाँ, मैं जानता हूं, विजय तुम्हें बेहद प्यार करता है।
विजय मेरे बेटे को अपने यहां लाया है, उसका खर्च उठा रहा है, जो शायद अब मैं नहीं उठा सकता। हाँ, अब नहीं उठा सकता।
कितने बच्चे हैं तुम्हारे?
मेरा एक ही बच्चा है, स्त्री भगवान को प्यारी हो गई है, इधर गरीबी ने निढाल कर दिया, लेकिन फिर भी मैंने घर का सामान बेचकर इस लड़के को स्कूल फाइनल तक पढ़ाया, लेकिन मेरी किस्मत के वो दोनों बार पास ना हो सका। मेरी हालत इतनी पतली हो चुकी थी कि पढ़ाई का खर्च उठाना मेरे लिए नामुमकिन था। विजय ने ये सब कुछ समझा और उसे यहां ले आया।
और यहां लाकर उसे कॉलेज में दाखिल करवा दिया।
कॉलेज में वो कैसे दाखिल हो सकता था मास्टर साहब?
क्या यहां आकर भी?
जी, इस साल उसने फिर परीक्षा दी है।
अच्छा ये बात है। विजय ने कोई ज़िक्र नहीं किया। वो, वो तो कल भी यहाँ आया था।
वो कैसे ज़िक्र करता मास्टर साहब? शर्म की बात है। मेरे लड़के ने मुझे लिखा, सब सब्जेक्ट्स में पास हो गया हूँ। मास्टर जी के सब्जेक्ट में भी निकल जाऊँ तो इस बार पास हो जाऊँगा, इसलिए पिताजी को यहाँ तक आना ही होगा। और मास्टर साहब, मुझे मुझे आना ही पड़ा।
हर पिता को ऐसा पत्र पढ़ के आना ही पड़ता।
मुझे मुझे माफ करना मास्टर जी।
नहीं नहीं आपने आकर कोई गलती नहीं की है। लड़के का रोल नंबर क्या है?
नंबर इस पर्चे पर लिखा है।
हम्म।
इस नंबर की कॉपी आपके पास ही है मास्टर जी।
हाँ वो तो शायद इसी बंडल में है।
आपने शायद जांची नहीं।
अभी पूरी जाँच नहीं कर पाया हूँ, लेकिन नंबर दे चुका हूँ।
तो कितने नंबर पाए हैं उसने?
ये तो याद नहीं।
लेकिन मास्टर जी,
नीलकंठ पिल्लई अपने बच्चे के नंबर जानना चाहता है, ये बुरी बात नहीं है। लेकिन
लेकिन
लेकिन नंबर जानने के बाद इस विषय में और बात नहीं होगी। जो मैं कर सकता था वो मैंने ईमानदारी से किया है।
नंबर पता हो जाए यही बहुत है।
मेरी बात समझ ली ना? इस विषय में और बात नहीं होगी फिर।
जी जी मास्टर जी।
कहाँ गया वो बंडल? हाँ आ, यही तो है वो। हाँ बासठ। बासठ नंबर मिले उसे।
तो हे भगवान, हे भगवान, वो पास हो गया। मास्टर साहब, आपने मेरी जान बचा ली।
अरे तुम तो बड़े कमज़ोर दिल के आदमी हो नीलकंठ। मैंने पर्चा खोलते हुए सोचा था भगवान करे वो पास हो। आ, लेकिन बासठ? हाँ इतने नंबर उसे कैसे मिल गए? मैंने तो किसी भी छात्र को पचपन से ज़्यादा नंबर दिए ही नहीं। फिर ये आ, नीलकंठ रुक जाओ मैं दोबारा जोड़ता हूँ।
साहब, अब की बार उसने बहुत मेहनत की थी।
हाँ आठ चार जरा चुप रहो नीलकंठ। आठ चार बारह और पाँच।
साहब, भगवान बड़े दयालु हैं।
नहीं नहीं भगवान दयालु नहीं निर्दयी हैं। तुम्हारे लड़के को 26 नंबर मिले हैं।
क्या माँ साहब,
हाँ हाँ 26 नंबर ही मिले हैं तुम्हारे लड़के को। 26 को शायद उल्टा लिख दिया है और वो बासठ बन गए।
इसका मतलब मेरा बेटा फिर फेल हो गया।
यही सोचना चाहिए।
इस बार भी। हे, हे भगवान।
बैठ जाओ।
बैठ जाओ नीलकंठ।
अब बैठकर क्या करूँगा? सब कह चुका, सब। अब तो
वो चाय ला रही है।
चाहे वो हलक से कैसे उतरेगी मास्टर जी? मैं वचन दे चुका हूं कि इस बारे में आपसे कुछ नहीं कहूंगा, लेकिन अगर आप चाहें तो मेरे घर की इज्जत और मेरी जान बचा लीजिए। मेरी जान बचा लीजिए मास्टर जी।
हाँ, नीलकंठ चला गया। हाँ। यमुना, यमुना, ओ यमुना।
जी जी बाबूजी, आपने बुलाया?
हाँ, इस कॉपी के नंबरों का टोटल तूने किया था?
जी, अब देखो, अब पाँच दो सात जमा दो नौ और दस उन्नीस जमा सात छब्बीस। टोटल तो ठीक है बाबूजी, लेकिन पहले पन्ने पर कुल नंबर।
गलत हो गए।
जी।
तेरी जरा सी भूल ने उस गरीब के दिल के टुकड़े टुकड़े कर दिए।
ये चाय और आम। अरे क्या गए वो?
हाँ हाँ, चला गया।
आम बहुत मीठे हैं, यहाँ तो देखने को भी ना मिले।
हाँ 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 हाँ।
आप खाइए ना ये आम।
चाहे वो हलक से कैसे उतरेगी मास्टर जी? मैं वचन दे चुका हूं कि इस बारे में आपसे कुछ नहीं कहूंगा, लेकिन अगर आप चाहें तो मेरे घर की इज्जत और मेरी जान बचा लीजिए। मेरी जान बचा लीजिए।
अप्पू, तू आज फुटबॉल का मैच देखने क्यों नहीं आया?
अरे आज तो सेमीफाइनल था, मुकाबला जोर का था ना?
हम्म। अरे यार, कमाल का मुकाबला हुआ।
अच्छा, कौन जीता?
लकी स्टार बाजी ले गई, उसने तीन गोल से ट्रांसपोर्ट को हराया।
तीन गोल?
हाँ,
अव्वल दर्जे की टीम और
और तीन गोल से हारी। भाई हमने तो जिंदगी में ऐसा खेल पहली बार ही देखा।
तो लकी स्टार फाइनल में आ गया।
हाँ,
अब खेल कब होगा? कल?
कल नहीं परसों फाइनल होगा, तू चलेगा ना?
नहीं, मैं तो मैं शायद ना चल सकूं।
क्यों, क्या बात है?
आज शायद बाबूजी आ जाएं।
ओह,
यार नंदन, मेरा तो जी घबरा रहा है।
<laughs> परीक्षा का नतीजा तुझे मालूम नहीं हुआ, इसीलिए तेरा जी घबरा रहा है।
तीसरी बार ये परीक्षा दी है, अगर इस बार भी रह गया तो तो बाबूजी मुझे जान से मार देंगे।
अरे यार, इसमें घबराने की क्या बात है? पास फेल तो होते ही रहते हैं।
तू पास हो गया इसलिए तू ये बात कह सकता, मैं नहीं।
तू तो पूरा डरपोक बंदर है, सारी तरकीबें तुझे बता दी थी, लेकिन फिर भी तू।
मेरी तो हिम्मत ही नहीं हुई नकल वकल की। सोचा अगर अगर पकड़ा गया तो।
प्यारे, अगर हमारी तरकीब से नकल करता तो कैसे पकड़ा जाता? आखिर हमने भी तो इतनी सारी।
अब मैंने कोशिश की थी नंदन, लेकिन मास्टर साहब जब पास है तो तो मैं कांप गया और मुझे जो आता था वही किया।
देख, मैं तो डिक्शनरी के बराबर की भी मोटी किताब अपनी जांघों पर रखकर नकल कर सकता हूं।
तभी तो तू पास हो गया।
बिल्कुल, वो भी फर्स्ट क्लास नंबर लेकर, वरना ये फार्मूले, ये कायदे, <laughs> ये सब पढ़ते पढ़ते मैं पागल ना हो जाता।
तू बहुत समझदार है, मैं ही ना समझ हूं, क्या कहूं यार।
सुन अपू, तू इस बार निकल जाएगा कि नहीं?
हम्म, जिन पर्चों का पता लगा है उनमें तो पास हो गया हूं, लेकिन यार वो
देख, अगर किसी पर्चे में खटका हो तो हजार रुपया खर्च कर, बाकी पास कराने का जिम्मा मेरा।
ऐसे भी परीक्षक होते हैं जो रिश्वत नहीं लेते,
हो सकता है, लेकिन रिश्वत लेने वाले टेबुलेशन क्लर्क तो होते हैं, और लिस्ट आखिर इन्हीं के पास होती है। टेबुलेट करने के बाद जितने मार्क्स की जरूरत होती है सो सौदा हो जाता है।
सब एक से नहीं होते।
तू सारा मामला मुझ पर छोड़ दे, बस हजार रुपया तैयार कर ले।
काश मुझे ये बातें पहले पता हो जाती तो।
<laughs> तू तो एकदम बुद्धू है, बुद्धू। अरे अरे अप्पू, तेरे विजय भाई साहब आ रहे हैं।
हम्म,
अच्छा मैं चलता हूं, हाँ? तू तू याद रखना, परसों फाइनल है, फाइनल।
हाँ हाँ तू जा।
नमस्ते भाई साहब।
नमस्ते। अप्पू, कौन था ये?
जी वो नंदन।
आ, वो फुटबॉल का दीवाना।
जी।
हम्म। तुम्हारे बाबूजी अभी नहीं आए?
नहीं अभी तो नहीं है।
मैं समझा था आ गए होंगे, इसीलिए क्लब से भागा भागा आया। उनके आने का वक्त तो हो गया।
बाबूजी अभी आएंगे?
हाँ, उन्होंने लिखा तो यही था।
कहीं रास्ता ना भूल गए हो।
बस अड्डे पर उनका इंतजार करना चाहिए था।
कहो तो भैया मैं बस अड्डे पर जाऊं?
नहीं नहीं, शायद बस देर से आए। मामा जी रास्ता नहीं भूल सकते। हम्म। आ, ये सिगरेट का टिन हटाओ। शेट्टी से कहो मामा जी के लिए नहाने का पानी रख दे, आ, बिस्तर लगा दे और खाने का इंतजाम करे। मैं नहाकर अभी आता हूं।
जी अच्छा। शेटी, शेटी,
जी भैया।
बाबूजी के लिए नहाने का पानी रख दे, बिस्तर लगा दे और खाने का इंतजाम भी कर दे।
ठीक है भैया, अभी करते हैं। अब भैया लो तुम्हारे बाबूजी आ रहे हैं, हम चलें। नमस्ते बाबूजी।
नमस्ते। हम्म।
नमस्ते बाबूजी। अभी आपकी बात ही।
क्या बात है बाबूजी? क्या आप रास्ता भूल गए थे?
कौन रास्ता भूल गया? मैं? चुप रह, चुप रह तू, खामोश।
बाबूजी,
मैं तेरी आवाज नहीं सुनना चाहता, शक्ल नहीं देखना चाहता। भाग जा यहां से, मैं कहता हूं।
मामा जी
विजय, इस निकम्मे को मेरे सामने से हटा दे, वरना मैं
मेरा कसूर बाबूजी।
कसूर के बच्चे मेरी आंखों के सामने से हट जाओ, वरना तेरा गला घोट दूंगा।
आ, आ, अंदर चले जाओ अप्पू, जाओ जाओ।
बेटा, इस निकम्मे को खिलाने पिलाने से कोई फायदा नहीं, निकाल दो इसे घर से।
आप बैठे तो सही मामा जी।
बैठ, अब बैठने से क्या फायदा, अब तो गांव ही।
मामा जी मेरी समझ में कुछ नहीं आ रहा। ये
जिस घर में आराम मिलता है उसी घर को जो ढाए, मैं उसे देखकर शांत कैसे रह सकता हूं?
आप अप्पू की बात कर रहे हैं?
इस बार वो परीक्षा में पास हो जाता तो कंपनी में नौकर हो जाता, साहब ने वचन दे रखा है। मगर मेरी आंखों में अंधेरा छा रहा है। बेटा, तुम मेरा दुख नहीं समझोगे। माताजी की बीमारी के लिए जो पैसा मैंने बचा कर रखा था वो भी इसकी पढ़ाई पर खर्च हो गया, और ये ये कमबख्त पास ना हुआ। जब मुझ में ताकत नहीं रही तो तुम इसे यहां ले आए। ये ये फिर फेल?
मामा जी अप्पू इस बार जरूर पास होगा।
नहीं, बिना पढ़े लिखे कोई पास नहीं होता बेटा।
जनार्दन पिल्लई के पर्चे को छोड़कर वो सब में पास है।
एक पर्चे में फेल हो गया तो?
आप विश्वास रखें वो जरूर पास होगा, जनार्दन पिल्लई के पर्चे में भी।
नहीं नहीं, उस पर्चे में उसे सिर्फ 26 नंबर मिले हैं।
यूं कहिए मिले थे, अब वो ज्यादा हो गए हैं।
नहीं नहीं, ये गलत है विजय। मैं गरीब हूं लेकिन इज्जतदार हूं। मैंने मास्टर साहब से सब कुछ कहा, मिन्नत की, लेकिन उन्होंने कह दिया मेरा बेटा फेल हो गया।
क्या आ, क्या आप वहां गए?
हाँ, वहीं से आ रहा हूं।
आपको वहां नहीं जाना चाहिए था मामा जी।
क्या
शायद उन्हें पता नहीं चला है, लेकिन लेकिन मैंने ही उस पेपर पर नंबर लिखे थे।
तुमने तुमने नंबर लिखे?
जी, आपको साफ साफ बताता हूं मामा जी, जनार्दन पिल्लई की छोटी लड़की यमुना मेरी मंगेतर है।
क्या उन्होंने ये बात मुझसे तो नहीं कही?
आप तो उन्हें जानते ही हैं मामा जी, कुंडली दिखाए बिना वो आपसे कुछ नहीं कहना चाहते होंगे। आप बेफिक्र रहें, मैंने अप्पू को पास कराने का बीड़ा उठाया है, वो जरूर पास होगा।
पास होगा? मास्टर साहब अपना फैसला ब...
मामा जी आप भरोसा कीजिए, सब ठीक होगा।
बाबूजी कॉफी।
मामा जी कॉफी लीजिए।
हाँ हाँ कॉफी।
बाबूजी।
हाँ कॉफी। अप्पू अप्पू।
माँ, ये कोई आसान बात नहीं है।
हाँ हाँ, मैं भी तो यही कहती हूँ, आसान बात नहीं है।
सुनो माँ, डिस्ट्रिक्ट मैजिस्ट्रेट ने उन्हें बुलाकर खुद ये बात कही है।
ओहो, फिर मैं क्या करूं बेटी? मजिस्ट्रेट हो या कोई, मुझे या उन्हें उससे क्या डर।
माँ, तुम बात की गंभीरता को नहीं समझती। जानती हो मेरे पति तहसीलदार हैं और डीएम के अधीन काम करते हैं।
तो फिर?
मैंने कहा ना, ये बात उन्होंने अपने जिम्मे ले ली है, इसीलिए निभानी है।
बेटी, अगर खाने पीने की चीज कहती तो मैं बनाकर भेज देती।
उफ, ओ माँ, आप बात की गंभीरता को समझते हुए भी उसे उड़ा रही हैं।
तो तू बताती क्यों नहीं कि मैं क्या करूं बेटी?
डीएम का लड़का है ना माँ, उसे फर्स्ट डिवीजन दिलानी ही है। तुम, तुम बाबूजी से।
नहीं नहीं नहीं, मैं उनसे कुछ नहीं कहूंगी, तुम आमने सामने बात करो बेटी।
लेकिन माँ,
सरस्वती, तू उन्हें बाईस बरस से जानती है और मैं चालीस बरस से।
जब ही तो माँ, माँ वो तुम्हारा कहना।
ओहो, तू बेटी उन्हें जानते हुए भी नहीं जानती, लेकिन मैं बताए देती हूँ बेटा, इनसे ऐसी मांग करने से कोई लाभ नहीं होगा।
माँ, माँ को, कोई रास्ता तो निकालना ही होगा ना।
रास्ता यही है बेटा कि तेरे बाबूजी को चीफ एग्जामिनर न बनाया जाए।
माँ,
हाँ, तू जाकर अपने डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट के बेटे से कह दे कि वो मेहनत करे और ईमानदारी से परीक्षा दे।
तो, तो मैं, मैं खुद बाबूजी से बात करूं या, या फिर इनसे कह दूं कि ये आके बाबूजी से बात कर लें?
जरूर। हाँ, ये भी ठीक है। ओले, वो तेरे बाबूजी तो यहीं आ रहे हैं, पूछ ले उनसे कि वो तेरे तहसीलदार पति की बात मानते हैं या।
चुप करो ना माँ।
कौन? अरे सरसू, तू कब आई बेटी?
अ, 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 अभी बाबूजी, बस थोड़ी देर हुई।
<laughs> यमुना से मिली?
हाँ, उ-, उसी के पास तो बैठी थी। उसका बुखार उतरा नहीं है बाबूजी।
कोई बात नहीं, मंदिर से आते हुए डॉक्टर पर होते आएँगे।
तो एक शीशी भी साथ ले लूं?
नहीं नहीं, मंदिर जाने के लिए तैयार हो जा।
अच्छा, अभी आती है।
<laughs> क्यों सरसू,
जी।
यमुना की शादी के बारे में तुझे कुछ बताया तेरी माँ ने?
अब, अ, अ, हाँ, जन्म कुंडलियाँ खूब मिलती हैं, बस यही कहा माँ ने।
<laughs> तूने विजय को देखा?
जी, अब, जी हाँ, समझदार मालूम होता है।
तहसीलदार बाबू यमुना के लिए कोई योग्य वर ढूंढ नहीं पाए, इसलिए।
अ, भगवान की कृपा से अब तो अच्छा वर मिल गया ना बाबूजी।
<laughs> तेरा भी यही ख्याल है ना कि जोड़ी अच्छी रहेगी?
हाँ हाँ बाबूजी।
अ, क्या बात है, कुछ गड़बड़?
हाँ। गड़बड़? नहीं नहीं को, कोई गड़बड़ नहीं बाबूजी।
सरसू?
लेकिन बाबूजी आप तो जान गए होंगे ना कि मैं यहाँ क्यों आई हूँ।
हाँ, मैं समझा नहीं।
बाबूजी इनका एक ऑफिसर है, उसके लड़के को नंबर ज्यादा देने हैं, सिफारिश लेकर आई हूँ।
हाँ,
इन्होंने अपने ऑफिसर को वचन दे रखा है बाबूजी।
वचन टूट गया तो ऑफिसर रुष्ट हो जाएगा, नौकरी चली जाएगी।
बाबूजी,
पगली ऐसी नौकरी को दूर से ही नमस्कार करना चाहिए।
लेकिन बाबूजी।
कोई चार पांच हिम्मत वाले सामने डट जाए और विरोध करे तो कितना अच्छा हो।
विरोध से क्या फायदा?
फायदा तो ऐसा हो कि अफसर भी जान जाए।
ये तो ऐसे वातावरण में पले हैं बाबूजी कि चीनी सीमेंट के परमिट दिलाने पर भी रिश्वत लेते हैं।
सरसू, तू मेरी बेटी है, तुझे तो अपने ख्यालात नहीं बदलने चाहिए और उसकी भी आदत सुधारनी चाहिए।
मैंने बहुत कोशिश की बाबूजी, लेकिन लेकिन कामयाब नहीं हुई।
यानी तू हार गई और वो जीत गया। वो ज्यादा रिश्वत लेता है, बड़ा चोर बनता जा रहा है।
बाबूजी,
मैं ऐसा ही कहूंगा, अगर तू उसे शुरू से संभाल कर रखती तो शायद वो बच जाता,
तो मुझे यहाँ आकर रहना पड़ता।
लेकिन जब उसे होश आता वो तुझे पालकी में बिठा कर ले जाता।
बाबूजी,
कोई बात नहीं, अभी देर नहीं हुई है, तू उसे संभाल सकती है। वो पहले मुंह बिगाड़ेगा, डांटेगा, और अगर तू हिम्मत नहीं हारेगी तो उसकी आदत रेशम से ज्यादा मुलायम हो जाएगी। देख बेटी, ये पैसे का लालच बहुत बुरी बीमारी है, मनुष्य घमंडी हो जाता है। तू तू मुझे विश्वास दिला, ये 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 चोर बाजारी का पैसा तू नहीं छुएगी, नहीं लेगी। हो सकता है बेटी पहले तुझे दुख हो, लेकिन बाद में बाद में शांति मिलेगी, शांति।
बाबूजी,
सरसू, तू मेरी आंखों की तरफ देख, तू मेरी बात की परीक्षा लेगी। बोल, लेगी परीक्षा, लेगी। बोल, लेगी परीक्षा।
हाँ, परीक्षा लूंगी बाबूजी, लूंगी।
मैं विश्वास करूं
हाँ हाँ बाबूजी, आप मेरे पूज्य हैं, आपकी बात मैं कैसे टाल सकती हूँ?
बेटी, तू घबरा नहीं, सब ठीक हो जाएगा। मैं कह रहा हूं, मैं।
हाँ बाबूजी।
सरस्वती, सरस्वती बेटा, तुमने बात की?
हाँ हाँ, सब बात हुई, सब बात हुई। ए, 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 क्यों ये चोटी कैसी बनाई है? पोनीटेल क्यों नहीं बनाई?
इस उम्र में पोनीटेल बनाऊंगी?
अरे भाई मुझे तो पोनीटेल बहुत अच्छी लगती है।
छोड़ो ये बात, ये लो चाबी।
कैसी चाबी?
अपने कमरे की। कमरा खुला छोड़कर जाना ठीक नहीं, इम्तिहान के पर्चे रखे हैं ना।
हाँ हाँ हाँ, हाँ, अच्छा अच्छा।
सरस्वती, तू क्यों खामोश है?
अ- अ- अरे वो खामोश है तो क्या हुआ, तू जो बोल रही है। हाँ?
मोटर आ गई है।
किसे लेने आई है मोटर?
जी मुझे जाना है बाबूजी। ये आए हैं क्या?
जी साहब मोटर में बैठे हैं।
अच्छा मैं अभी आई।
क्यों बेटी, तहसीलदार साहब यहाँ क्यों नहीं आए?
मुझे क्या पता।
अच्छा अच्छा, मैं उनके पास चलता हूँ।
यमुना, यमुना
क्यों माँ?
बेटी, हम मंदिर जा रहे हैं, अभी आ जाएंगे। तुम आराम करना, टहलना नहीं।
जी।
अच्छा यमुना, मैं कल आऊंगी। हाँ
अच्छा।
अ, ले यमुना, ये चाबी अपने पास रख ले।
जी बाबूजी।
अरे तेरा हाथ क्यों कांप रहा है?
कुछ नहीं, कुछ नहीं बाबूजी।
<laughs> अच्छा अच्छा, आराम कर बेटे, आराम कर। हाँ?
यमुना,
हाँ, आप,
बाबूजी और माताजी को मंदिर की ओर जाते देखा था मैंने।
आपसे बात हुई?
हाँ, उन्होंने कहा यमुना बीमार है, मैं उनसे आज्ञा लेकर आया हूं।
ओह,
कैसी हो?
एक हफ्ते की छुट्टी ले रखी है मैंने।
जब तुम्हें दफ्तर में नहीं देखा तो ख्याल हुआ तुम बीमार हो। क्या हुआ है तुम्हें?
पता नहीं, दिल में धुआं सा, फिर बुखार, उल्टी, इतनी थकावट मालूम होती है कि बस।
अब इस वक्त भी बुखार है क्या?
नहीं, आज कुछ ठीक हूं।
हाँ।
सुनो, हमारी जन्म कुंडली मिल गई है।
हम्म। अच्छा, <laughs> वो तो हम पहले ही जान चुके थे।
हाँ। अच्छा, हमारे जानने से क्या फायदा? ये परेशानी, बेचैनी, ये उलझन, ये सब तो अब दूर हुई है।
और हमारी कैसे?
शुरू। देखो, मुझे क्लब में तुम्हारा ताश खेलना वगैरह पसंद नहीं।
टेनिस
जो भी हो, छह बजे तक घर जरूर आना होगा।
और
और और <laughs> अखबार छापे वाली बुशर्ट पहनोगे तो मैं साथ नहीं जाऊंगी, मुझे वो बिल्कुल अच्छी नहीं लगती।
<laughs> मुझे नायलॉन की साड़ी नापसंद है।
हाँ हाँ, मेरे पास कोई साड़ी ऐसी है ही नहीं।
टैक्सी कार के लायक मेरी आमदनी नहीं है।
<laughs> ठीक है, मुझे पैदल चलना बहुत पसंद है।
<laughs> चलो तो चलें।
अभी?
हाँ।
अभी कैसे?
क्यों, क्या मैं पराया आदमी हूं?
<laughs> नहीं, लेकिन मुझे डर लगता है।
डर? वो भला क्यों?
अगर अगर शादी की तारीख में देर हो गई तो?
अब देर होने की क्या वजह है? यमुना, तुम मन छोटा ना करो, हंसो, बोलो।
विजय, तुम रोज आओगे ना?
अब रोज यहां आना ठीक नहीं, हम दफ्तर में ही रोज मिलेंगे।
लेकिन हो सकता है कि अब इसके खत्म होने के बाद ही दफ्तर आ सकूंगी।
नहीं नहीं, ये ना करना, मैं मैं रोज आने की कोशिश करूंगा।
हम्म
अच्छा, अब मुझे जाने दो, वो सब आते ही होंगे।
हम्म, उनके आने के बाद चले जाना। अरे हाँ, आपके मामा जी बहुत मीठे आम लाए थे।
अरे मामा के यहां आने से बड़ा गोलमाल हो गया।
सच, बहुत बड़ा अनर्थ हो गया विजय, हमने भारी गलती की थी।
मैंने तो जानबूझकर वो गलती की थी।
बाबूजी ने बाबूजी ने नंबर पहले ही जोड़ रखे थे। भगवान ने चोरी का मौका दिया, लेकिन चोर को जाहिर कर दिया।
फिर क्या हुआ?
बाबूजी ने मुझे बुलाकर पूछा तो मैंने गलती मान ली। मैंने कहा, बाबूजी छब्बीस की जगह जल्दी में बासठ लिख दिए मैंने।
फिर तुम्हें डांट पड़ी?
नहीं, उन्होंने मुझे कुछ कहा तो नहीं विजय, लेकिन लेकिन उन्होंने सोचा क्या, ये भगवान जाने। उस रात मुझे नींद भी नहीं आई। ऐसा मालूम हुआ कि जीवन भर जो कुछ पाया वो सब जलकर राख हो गया।
क्या कह रही हो
हाँ, मैं बेजान गुड़िया की तरह दीवारों को तकती रही और इसी तरह रात कट गई।
यमुना?
सुबह जब बाबूजी मेरे पास आए और हंसकर बोले तो जान में जान आई।
गलती तो मेरी थी, तुमने अपने ऊपर ले ली। यमुना, मैंने एमए पास किया है। आखिरी परीक्षा में प्रोफेसर साहब ने खुश होकर सोलह नंबर बढ़ा दिए और मेरा फर्स्ट डिवीजन आ गया। इसी वजह से आज मुझे दो हजार रुपए तनख्वाह मिल रही है।
ठीक है, लेकिन विजय, दुनिया में कई तरह के आदमी होते हैं, सबके विचार और आदर्श एक से नहीं होते।
परीक्षा देने वालों की हालत भी ऐसी ही होती है।
अक्लमंद और बुद्धू दोनों प्रकार के छात्र होते हैं। अलग-अलग हालात में उन्हें परीक्षा देनी पड़ती है।
हाँ
केवल पर्चे को देखकर ही परीक्षक को फैसला नहीं करना चाहिए
हाँ हाँ, मैं मानती हूँ कि पास हो जाने वाले ही बुद्धिमान नहीं होते और जो फेल हो गए हैं वो एकदम मूर्ख नहीं होते।
और किसी विषय पर लिखित उत्तर को नाप तोल कर नंबर नहीं दिया जा सकता।
ठीक है, नहीं दिया जा सकता।
फिर जितने छात्र परीक्षा में पास होते हैं सब ईमानदारी से पास होते हैं।
नहीं।
कुछ लोग नकल टीप कर पास होते हैं।
हाँ
जो समर्थ हैं वो परीक्षकों की मुट्ठी गर्म करके, कुछ टेबुलेट करने वालों की लापरवाही से पास हो जाते हैं और कुछ बेचारे उन्हीं की वजह से फेल हो जाते हैं।
हाँ हाँ, जो सच है वो सच ही है।
इस बात को सोचकर अपना मन छोटा नहीं करना चाहिए कि हमने भारी गलती की है।
अच्छा ठीक है, जो होना था सो हो गया।
मगर यमुना, जो होना था वो तो नहीं हुआ।
क्या मतलब?
हमारी कोशिश कामयाब नहीं हुई। हमने गलती की, अधर्म किया, मगर समस्या वो नहीं है, समस्या दूसरी है।
भगवान की इच्छा।
देखो, तुम मुझे गलत ना समझो।
तुमको भी मैं गलत समझूंगी?
मेरी हालत तुम नहीं जानती यमुना। मेरे मामा जी एकदम भोले भाले हैं। वो अपने गांव से इसलिए आए कि अपने बेटे के पास होने की खबर सुनेंगे। उनका विश्वास है कि मैं उनके बेटे की पढ़ाई की देखभाल कर रहा हूं, मगर वो तुम्हारे बाबूजी से मिलकर जिंदा लाश हो गए हैं। अब वो घर में इस तरह पड़े हुए हैं जैसे कोई पंख कटा पक्षी।
लेकिन मैं
और अप्पू की हालत और भी खराब है। वो बरसों के पड़े हुए मरीज जैसा हो गया है। वो ना बाबूजी के सामने जा सकता है, ना मेरे सामने आ सकता है।
विजय, मेरा सर चकरा रहा है, बस करो।
देखो, मैं उन दोनों को सांत्वना देकर आया हूं। यमुना, अब ये काम साधना है। नौ नंबर ही चाहिए उसे।
हाँ हाँ, नौ नंबर।
मैं अगर बाबूजी से बात करूं, बाबूजी बेरहम तो नहीं?
नहीं नहीं,
मैं जानता हूं यह गलत बात है, लेकिन इसके अलावा और कोई चारा भी तो नहीं। आओ हम नौ नंबर के लिए उनसे याचना करें।
याचना?
मैं मामा जी को कैसे समझाऊं कि मेरी कोशिश बेकार गई और इसका नतीजा
मैं उनसे याचना करूं?
सही तो यही है। देखो, तुम उनके ज्यादा निकट हो, तुम जो कहोगी वो मान लेंगे।
नहीं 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 नहीं, मैं उनसे इस विषय पर कुछ नहीं कहूंगी।
क्या मेरे लिए भी नहीं?
देखो विजय, मुझे मजबूर नहीं करो, मुझ पर दया करो।
क्या मेरे लिए इतनी तकलीफ भी नहीं सह सकते?
तुम्हारे लिए मैं अपनी जान तक दे सकती हूँ विजय, मगर बाबूजी के आदर्श ही उनका जीवन है। मैं उन्हें नष्ट करके बाबूजी को आघात नहीं पहुंचा,
नौ नंबर ज्यादा देने से आसमान नहीं टूट पड़ेगा यमुना।
मगर मेरे बाबूजी अवश्य टूट जाएंगे। वो जिन आदर्शों पर खड़े हैं वही जब न रहे तो वो अवश्य गिर पड़ेंगे। और तुम जानते हो, इस उम्र में अपने स्थान से गिरकर क्या हो, नहीं, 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 मैं ये सोच भी नहीं सकती।
ठीक है, अगर तुम्हारे विचार यही हैं और तुम अडिग हो तो मैं भी अपनी धुन का पक्का हूं। मैं खुद उनसे मिलूंगा, बात करूंगा, फिर तुम कोई दोष ना देना।
हे भगवान,
लो, माताजी और बाबूजी आ गए।
अब तो भगवान ही रक्षक है। हे भगवान।
अच्छा, मेरा तो ख्याल था विजय तुम चले गए होगे।
जी, मैं जाने ही वाला था।
लो ये प्रसाद का चंदन।
जी
दीपदान के समय जो मैंने ज्योति देखी, आज से पहले कभी नहीं देखी थी।
मैं यमुना को प्रसाद देकर अभी आती हूँ।
बैठ जाओ विजय।
जी, मैं ठीक हूं।
हाँ, वो तुम्हारे मामा जी आए थे, चले गए क्या?
जी नहीं, मैंने रोक लिया है।
आ, कब तक जाएंगे?
जी, अभी तक सोचा नहीं।
ठीक है, तुम उनसे कहना वो मुझसे मिल जाएं।
जी, कह दूंगा।
<laughs> वो यहां आए थे,
जी,
बहुत भोले हैं, बहुत दुख पहुंचा होगा उन्हें। उन्हें समझाना, सांत्वना देना।
मुझे मुझे आपसे कुछ कहना है।
हाँ कहो।
मुझे डर है कि आप।
तुम नीलकंठ पिल्लई की बात कहना चाहते हो?
मामा जी यहां से पागलों की तरह परेशान घर पहुंचे। उन्हें गहरा सदमा पहुंचा है।
हाँ।
आप जानते हैं उनके जीवन का लक्ष्य केवल अपने लड़के को किसी अच्छी नौकरी पर पहुंचाने तक ही है, लेकिन अब उनकी सारी कल्पनाएं धुआं बन गई हैं।
हाँ, सो तो है, लेकिन क्या किया जा सकता है?
उन्होंने खाना नहीं खाया, किसी से बोलते नहीं। उनके बेटे की हालत और भी बुरी है।
मैं समझता हूं, मेरे भी दिल की हालत अजीब सी हो रही है।
मैं आपसे बहस नहीं करना चाहता, इतना ही कहना चाहता हूं कि मैंने उनसे वादा किया है, यह जिम्मेदारी ली है कि मैं।
मैंने अपनी अंतरात्मा को कभी धोखा नहीं दिया विजय। बचपन से ही जिस ईमानदारी से मैं लिपटा हुआ आ रहा हूं, इस बुढ़ापे में उसे छोड़कर अपवित्र नहीं बन सकूंगा।
ये परीक्षा ही ईमानदारी और पवित्रता की कसौटी नहीं।
ये अलग-अलग दृष्टिकोण हो सकते हैं विजय। ईमानदारी से परीक्षा देकर मैं पास हुआ। ईमानदारी से परीक्षा देने की मैंने हजारों छात्रों को शिक्षा दी। ईमानदारी से आज तक मैंने परीक्षा फल तैयार किए। मेरे लिए यह परीक्षा ही ईमानदारी और पवित्रता है।
छात्रों के लियाकत, खूबियां परीक्षा से नापी जा सकती हैं क्या?
नहीं।
इस परीक्षा प्रणाली की हजारों समस्याएं हैं, सीमाएं हैं, भ्रष्टाचार भी।
हाँ हाँ,
नालायक और काठ के उल्लू भी परीक्षा में पास हो जाते हैं, अकलमंद और समझदार फेल हो जाते हैं।
हाँ हाँ होते हैं। हाँ, वो भी होता है,
कुछ लोग परीक्षा पत्र खरीद लेते हैं और पास हो जाते हैं।
ये भी हो सकता है,
दूसरों से लिखवाई हुई कापियाँ असल की जगह बदली जाती हैं।
ये भी मुमकिन है।
मैं बहुत से लोगों को जानता हूँ जिन्होंने रिश्वत देकर अपने बच्चों को फर्स्ट क्लास और डिस्टिंक्शन दिलवाया।
मैं भी उन लोगों को जानता हूँ।
फिर भी आप इस परीक्षा को इस प्रणाली की पवित्रता और ईमानदारी की कसौटी मानते हैं।
प्रणाली और परीक्षा का संबंध अंतरात्मा से भी तो है विजय, मैं उसे भ्रष्ट नहीं होने दूँगा।
मैं आपसे सहमत नहीं। आपका दृष्टिकोण
मेरे दृष्टिकोण को तुम अच्छा नहीं समझोगे क्योंकि तुम भावना में डूबे हुए हो और मैं कर्तव्य के कगार पर खड़ा हूँ। विजय, विजय, हमारी परीक्षा प्रणाली अच्छी नहीं है, ये ख्याल आज ही क्यों आया? जब तक और कुछ न बने, जो है उसे ही श्रेष्ठ मानना पड़ता है बेटा। दूसरे भ्रष्टाचार करें तो क्या मुझे भी अपने आदर्श, अपने विश्वास छोड़ देने चाहिए? तुम्हारा विचार है प्रतिक्रिया से प्रभावित होकर मैं अपनी अंतरात्मा को कुचल दूँ? नहीं विजय, ये मुझसे नहीं होगा, ये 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 मुझसे नहीं होगा।
ठीक है, आप अपने आदर्शों पर अडिग रहिए। मुझे अपने मामा का दुख दूर करना है। उनकी हालत
मुझसे वो छुपी नहीं है, मैं जानता हूँ उसका दिल टूट रहा है।
ये जानते हुए भी आपका पत्थर दिल नहीं पिघलता।
परीक्षा परीक्षा है विजय, इसमें एक नीलकंठ पिल्लई नहीं, हजारों छात्र जल रहे हैं, उनके मां-बाप झुलस रहे हैं। मेरी अंतरात्मा सब देख रही है, लेकिन मेरा है, मैं एक को नहीं सबको देख रहा हूँ।
मेरा इससे क्या संबंध? आप नीलकंठ पिल्लई को सबके बराबर समझ रहे हैं। आपको यह जानना चाहिए कि वो वो मेरे मामा हैं।
हाँ, ये रिश्ता मुझे दुर्बल बना सकता था, लेकिन मेरे विचार में ही
आपका विचार कुछ भी हो, मैं अपने मामा को विश्वास देकर आया हूँ कि मैं
नीलकंठ पिल्लई मुझे जानते हैं विजय, और ये भी जानते हैं वो कि जहाँ वो हार गए वहाँ कोई नहीं जीत सकता।
सिर्फ नौ नंबर की बात है,
ऐसे भी छात्र हैं विजय जिन्हें चार, दो या सिर्फ एक नंबर ही चाहिए,
मगर वो हाथ जोड़कर आपके पास नहीं आए।
मगर मेरे मन की आँखें उन्हें हाथ फैलाए अपने सामने देख रही हैं। मैं परीक्षक हूँ विजय, परीक्षा लेने वाला।
ठीक है, अब मुझे आपसे कुछ नहीं कहना, मैं जा रहा हूँ।
ठहरो, नाराज होकर जा रहे हो। देखो, मुझे गलत मत समझो बेटा।
आपने हाँ। मुझे गलत समझा। नमस्कार।
हाँ हाँ, गया? नहीं नहीं नहीं, ऐसा नहीं होगा, नहीं। यमुना, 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 हाँ हाँ, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं बेटे।
जी बाबूजी, आपने मुझे बुलाया था ना बाबूजी?
नहीं नहीं, मैंने तो अ, अ,
बाबूजी,
जा बेटी जा, कोई बात नहीं।
हाँ,
अ, अपनी माँ को मेरे पास भेज दे।
अच्छा बाबूजी।
क्या बात है जी?
हाँ, मैं मैं बहुत थक गया हूँ।
बैठ जाइए, बैठिए, बैठ जाइए।
हाँ, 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 अब ठीक हूँ, ठीक हूँ, लेकिन
क्या बात है, आप तो पसीना पसीना हो रहे हैं। पंखा खोलो।
नहीं नहीं, ठीक हूँ, बिल्कुल ठीक हूँ। पान।
पान आज तो नौ पान खा चुके हैं।
नौ, नौ नंबर, नौ पान, नौ।
बहन जी,
कौन? नीलकंठ जी, आइए।
मास्टर साहब,
डाकखाने तक गए हैं, अभी आते ही होंगे।
मास्टर जी ने विजय से कहा था कि मैं गांव जाने से पहले उनसे मिल लूं,
हाँ, जब ही तो।
लेकिन न जाने क्यों आज विजय ने मुझसे कहा कि मुझे मास्टर जी से नहीं मिलना चाहिए।
विजय ने कहा। क्यों?
ये तो मैंने भी उससे पूछा था, उसने बताया ही नहीं। यहां आने से दुख तो हुआ मुझे, लेकिन लेकिन मास्टर जी का ना होना ठीक ही है।
नीलकंठ जी, आप तो उनकी आदत, नियत सब कुछ जानते हैं ना।
हाँ, वो अपनी आत्मा के खिलाफ कुछ नहीं करते, मुझे उनसे कोई शिकायत नहीं, लेकिन मुझे इस घटना से कितना दुख पहुंचा है बहन जी, ये मैं बता नहीं सकता।
उन्हें भी बहुत दुख है। वो न ठीक से सो सकते हैं, न खा सकते हैं।
सिर्फ आठ नौ नंबर की कमी थी, उसका बेड़ा पार हो जाता, हमारा बेड़ा पार हो जाता।
नीलकंठ जी, मैं आपका दुख समझती हूँ, लेकिन लाचारी है।
लाचारी नौ नंबर न दे सके।
वो नंबर दे नहीं सके, ये आपसे कहना भी ठीक नहीं था, लेकिन नीलकंठ जी, इन्हें आम बहुत पसंद है। उस दिन इन्होंने एक फांक ओंठ से लगाकर फिर प्लेट में रख दी। बोले, नीलकंठ पिल्लई चाय पिए बिना चले गए, तो फिर ये आम का टुकड़ा मेरे गले से कैसे उतरेगा?
मैं ये जानता हूं मुझे बहुत चाहते हैं, मुझे भी उनसे बहुत लगाव है।
मेरी बड़ी बेटी तहसीलदार को ब्याही है। वो यहाँ सिफारिश लेकर एक लड़के को फर्स्ट डिवीजन दिलवाने आई थी दामाद के साथ। बाप ने उसे ये तक न बताया कि लड़के के कितने नंबर हैं। बेटी जवाई बुरा मान गए, लेकिन इन्हें दुख नहीं। इन्हें तो यही दुख है कि ये आपके लिए कुछ नहीं कर सके, इसीलिए तो इन्होंने आपको बुलाया है।
मास्टर जी महान व्यक्ति हैं, मैं तो उनकी धूल के बराबर भी नहीं। नहीं नहीं, मैं जा रहा हूं, मैं उनके सामने कैसे खड़ा रह सकूंगा?
नीलकंठ जी, एक बात पूछूं,
जी,
विजय ने आपसे क्या कहा था?
वो मुझसे ज्यादा दुखी है, नौजवान है ना, अपनी मंगेतर के पिता से नौ नंबर की भीख वो ना पा सका, इसका उसे बहुत दुख है।
स्वाभाविक ही है, लेकिन इस बात के कारण क्या वो शादी नहीं करेगा?
जी, क्या उसने कुछ कहा?
इनसे बिगड़कर वो चला गया था, मुझे डर है।
ओह, ठीक ठीक, अब मुझे पता चला उसने यहां आने को मुझे क्यों मना किया था। क्यों? नहीं, ये नहीं हो सकता, नहीं हो सकता।
मेरी बेटी वो बीमार है, बुखार में तप रही है। वो अगर विजय ने उसे छोड़ दिया तो उसकी जिंदगी।
बहन जी, मुझे मालूम नहीं था, मैं जा रहा हूं। आप मास्टर जी से कह दीजिए मैं यहां आया था, उनसे कह दीजिएगा मुझे उनसे कोई शिकायत
ठहरिए ठहरिए, मेरी एक बात सुनते जाए।
नहीं। जी, मेरे कारण सब कुछ गड़बड़ हो गया, सब बर्बाद होने जा रहा है। नहीं नहीं, मैं जा रहा हूं, मैं जा रहा हूं।
माँ,
हाँ
तुम कुछ सोच रही हो माँ?
हाँ, तेरे बारे में ही सोच रही थी।
सोचने से क्या लाभ है माँ? जो होना था सो हो चुका, अब मेरा जीवन।
ऐसा न कह बेटी, लेकिन तेरे बाबूजी जब वो ये जानेंगे तो तो शायद सह न सके।
माँ, माँ मैंने गलती की, मगर अब क्या?
बेटी, मैं माँ हूँ, जो कुछ मैंने कल सुना वो असह्य था।
माँ, सब कुछ सुनकर तुमने मुझे जान से क्यों ना मार डाला? मार पीट कर मुझे घर से बाहर क्यों नहीं निकाल दिया? मैं जिस लायक हूँ मुझे वही सजा मिलनी चाहिए माँ, वही सजा।
नहीं बेटा नहीं, मैं इतनी पत्थर दिल नहीं हूँ।
माँ, माँ मेरी एक प्रार्थना मानोगी? मुझे जाने दो माँ, मुझे जाने दो, कहीं भी जहां मुझे कोई जानता नहीं हो, किसी ना किसी तरह गुजारा कर लूंगी माँ।
कहाँ जाएगी बेटी?
घबराओ नहीं माँ, मैं नहीं मरूँगी।
चुप हो जा बेटी, चुप हो जा, मुझे जरा सोचने दे।
माँ, यही सोच लो कि मुझे ब्याह कर कोई दूर ले गया है।
यमुना।
अगर तुम्हें मुझसे प्यार है माँ, मुझ पर रहम कर सकती हो तो मुझे जाने दो, मुझे जाने दो माँ।
बेटी, बेटी, इतने निराश नहीं हुआ करते बेटी। कभी कभी भाग्य का सहारा लेकर समय बिता दिया करते। देख, तेरे बाबूजी आ रहे हैं।
जी।
क्यों जी, ये माँ बेटियों में क्या बात हो रही है? <laughs> भागीरथी, पानी गर्म हुआ, मुझे नहाना है।
मैं देख कर आती हूँ। हाँ, वो नीलकंठ जी आए थे।
अच्छा, अ, अ, क्या वो गांव चले गए?
साफ साफ तो कहा नहीं कहाँ जा रहा हूँ।
अच्छा, मैं नहा लूं फिर। अ, ले बेटी, ये मोमबत्ती, मोहर और लाख अभी पर्चों के बंडल पे मोहर लगानी है।
जी। जी।
अ, अ, अरे तू ये बंडल क्यों उठा रही है, बहुत भारी है। ला पहले मोहर ही लगा लूं, फिर नहाऊंगा। <laughs> बस बस बस, ये मोहर आखिरी बार लगा रहा हूं, आइंदा ये काम ही नहीं लूंगा। <laughs> इससे मिलने वाली दौलत और शोहरत की मुझे जरूरत नहीं। कैसा बुरा पेशा है, सारी दुनिया के लोगों से दुश्मनी मोल लेनी पड़ती है। हमसे तो अपने पराए सभी नाराज हो गए, हमारी बिटिया भी।
जी।
अ, अ, अरे बेटी, तेरे हाथ क्यों कांप रहे हैं?
नहीं जी। नहीं
हाँ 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 हाँ, तू तो बीमार है। जा आराम कर बेटी, मैं ये काम खुद ही कर लूंगा।
जी जी
हाँ? तू जा।
जी।
गई बेचारी, जुबान से कुछ नहीं कहती। कैसी दशा हो गई है इसकी, पर क्या किया जाए,
पानी गर्म हो गया है। यमुना गई,
बहुत कमजोर हो गई है।
पर्चों पर मोहर लगा रहे हैं।
हाँ, आज इन्हें भेजना है।
सुनिए, अभी मोहर न लगाइए,
क्यों,
इस बंडल से एक पर्चा निकालना है।
क्या मतलब?
नीलकंठ जी के बेटे को नौ नंबर देने हैं।
भागीरथी,
ये एक माँ की प्रार्थना है।
मगर यमुना की माँ,
पेपर निकालकर नौ नंबर दे दीजिए।
मैं ये करूं?
हाँ तुम, हाँ हाँ चालीस बरस से, हाँ हाँ हाँ, जोर से ना बोलो।
तुम मुझे अच्छी तरह जानती हो, फिर भी ये कह रही हो। भागीरथी,
अगर कोई दूसरा चारा होता तो मैं ऐसा न कहती। अपनी बेटी की मजबूरी मुझसे नहीं सही जाती।
विजय की बात कर रही हो?
अगर वो यमुना के साथ शादी नहीं करेगा तो
नौ नंबर ज़्यादा नहीं देने से उसका प्यार मिट जाएगा।
वो लड़की की हालत तो देखिए।
मुझे मालूम है, लेकिन मैं क्या करूँ?
भगवान उसे क्षमा कर।
नहीं नहीं, मैं ये सब नहीं कर सकूँगा। भगवान की कृपा होगी तो यमुना को कोई दूसरा पति मिल जाएगा।
तो तुम नौ नंबर नहीं दोगे।
अगर मैं किसी एक को नंबर दूँ तो दूसरे को उसे कुछ नहीं होगा।
बेटी को कुछ भी हो जाए,
विजय उससे शादी करे या ना करे।
अगर आठ महीने बाद इस घर में मुन्ने का रोना सुनाई दे।
हाँ? क्या क्या कहा तूने?
बचने का एक ही उपाय है।
आ, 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 बात की गंभीरता में समझ गया हूँ, समझ गया हूँ। कोई बात नहीं, मैं अभी जाकर विजय से मिलूँगा।
विजय, विजय आ गया मास्टर जी, आपको कष्ट नहीं करना पड़ेगा।
नीलकंठ, विजय,
जी
बाबूजी।
विजय, ये रहे पर्चों के बंडल, ये रही पेंसिल। तोड़ दो डोरी और सुधार लो नंबर। हाँ, सुधार लो नंबर।
नहीं नहीं बाबूजी,
मैंने तुम पर विश्वास किया था विजय, विश्वास है कि तुम।
बाबूजी
बेटा विजय, मुझे जाना है, लेकिन मेरे जाने से पहले मास्टर जी के चरणों में गिरकर माफी मांगो, तभी मेरे मन को शांति मिलेगी। ऐसा इंसान, हिचकिचाओ नहीं विजय, इनके चरणों की धूल माथे पर लगाओ।
नीलकंठ, नहीं नहीं नहीं, मैं ऐसा नहीं होने दूँगा। अरे तुम सब, तुम सब बच्चे हो, निरे बच्चे।
मुझे क्षमा कर दीजिए बाबूजी।
आ, आ, अप्पू के नंबर।
नहीं नहीं मास्टर जी, मैं फिर से परीक्षा दूँगा।
हाँ हाँ, हाँ, और मेरे पास रहकर क्यों नीलकंठ, मंजूर है ना?
मास्टर जी,
यमुना तुम्हारे घर चली जाएगी और ये अप्पू मेरे पास रहेगा। और हाँ, विवाह पर आओ तो आम लाना ना भूलना। गांव जाकर माताजी से कहना आम बड़े मीठे थे, बहुत मीठे, बहुत बहुत मीठे थे।
मास्टर जी।
परीक्षा। अभी आपने श्री T.N. Gopinathan Nair के मलयालम नाटक परीक्षा का ये हिंदी अनुवाद सुना। निर्देशक थे Satyendra Sharat और प्रस्तुतिकरण सहायक MAHFOOZ HASAN. नाटक में भाग लेने वाले कलाकार थे सर्वश्री ARUN MATHUR, DINA NAth, TARUN BAJAJ, BABLA KOCHAR, B S BHATNAGAR, RASHMI DAR और RAJKUMARI PRASAD. ये नाटक केंद्रीय नाटक एकांश द्वारा आकाशवाणी के दिल्ली केंद्र पर तैयार किया गया।